समन्दर और आपके बीच का रिष्टा एक मां और बच्चे की तरह है। आपको उसका ख़याल रकना चाहिए। मांता हूं, आप ज्यादा से ज्यादा मछ्लिया पकड़ना चाहते हैं। लिकिन ज्यादा मछ्लिया पकड़ना भी भानिकारक हो सकता है। परियावरण की भलाई इसी में है कि आप ज़ूरत के साथ से मचलिया पकड़ें अगली बार समंदर में जाने से पहले एक बार आपस में चर्चा कर लीजिए कि उस दिन आपको कितनी मचलिय्या पकड़नी है ऑपार्क को लेके तेरे उपर मेरे भाई का दिंगा बहुत सटका हुआ है तेरे भाई की सटके तेरी सटके है किसी और कि मुझे कोई परवा नहीं सोच अगर कुदरत की सटकी तो क्या होगा तुझे आइडिया नहीं है भाई को गुस्सा है तो तेरे साथ क्या होगा तेरे टुकड़े टुकड़े करके समंदर में फेक देंगे अब कैसे समझाओं तुझे मेरे भाई आकाश वायू धर्ती ये समंदर इनके गुस्से के आगे कोई नहीं टिक सकता भाई का गुस्सा हम तेरे को दिखाएंगे तू बता कुदरत क्या करेगी होजा है मुकाबला जो जीता पार्गुस का बोल क्या बोलता है नहीं मानेगा अब पर तुझे पुरा सीन दिखाने से पहले मैं छोटा सा सैंपल दिखाना चाहता हूं आई प्रॉमिस ये बस एक छोटा सा सैंपल होगा हुँ भूक अब कर बोकम के बारे में तो सुना ही होगा ये कुद्रत का ही एक हिस्सा होता है ये मेरा सैंपल था अब पूरा सीन देखो और ये बवंडर था शूना हुआ एक और खतरनाक चीज है तुनामी लहरे उपर उठती जाती हैं चले कोशिश करते हैं तुझे उपर उठाने की हुआ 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 है पॉआ हुआ है जब आपकाओ हुआ है तुनेह नचेषा है मैं भाई को जाके बता दूँगा कि तुम से उलजने का नतीजा क्या होता है मुझसे नहीं दोस्त, कुद्रत से उलजने का गाईज, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, सस्क्राइब किजिएगा, कॉमेंट आप पुछ रहे थे कमेंट में आ रहा था कि मेरा डिरेक्टर एडिटर कौन है तो ये रहा मेरा डिरेक्टर भी और एडिट गई तो आप बताईए वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कॉमेंट थीजिए तो आपए है थासजियो आपको ये ए थीजिए पुमेड़ियो आपको भीजिए रहा है वीजिए